हेलो एवरीवन, अगर आपने इस बार rpsc assistant professor का एग्ज़ाम दिया है और यदि आपको लग रहा है कि आप क्वालिफाई कर जाएँगे INTERVIEW के लिए, तो आपको एक फॉर्म भर के rpsc को भेजना पड़ेगा। इस फॉर्म को कहते हैं detailed form. Detailed form आपको मेरे वीडियो के डिस्क्रिप्शन के अंदर उसका लिंक मिलेगा, या मैं आपको बता दूँगा कि आपको rpsc की वेबसाइट में भी कहां से जाकर के इसको लेना है। इस detailed form के अंदर क्या-क्या चीजें भरनी है, कौन से इंस्ट्रक्शंस हैं, उनका ध्यान रखना है। आपको एक पचास रुपए का पोस्टल ऑर्डर लेना पड़ेगा, वो कैसे लेना है वो भी बता दूँगा मैं आपको। इस तरीके की सारी डिटेल्स आज के वीडियो में है। अगर आप INTERVIEW के लिए क्वालिफाई हो जाते हैं तो आपको ये फॉर्म भर के जमा कराना पड़ेगा rpsc के अंदर, और जब आप INTERVIEW देने के लिए जाएँगे तो यही फॉर्म के बेसिस पे आपके सारे डॉक्यूमेंट्स चेक किए जाएँगे। तो आपको ये फॉर्म कहाँ से मिलेगा, कैसे मिलेगा, क्या मिलेगा, मैं सारी डिटेल्स आपको इस वीडियो में देने वाला हूँ। आप ध्यान से लास्ट तक देखते जाइए। सबसे पहले बात करते हैं कि detailed form क्या है। बेसिकली detailed form एक तरीके का फॉर्मेट है जिसमें आपसे आपकी पर्सनल डिटेल्स, आपकी एजुकेशनल डिटेल्स मांगी जाएँगी। ये डिटेल्स भरने के बाद आपको INTERVIEW के टाइम पर यही डिटेल्स से क्रॉस चेक किया जाएगा। इसी फॉर्म के एंड में एक और फॉर्म होता है पुलिस वेरिफिकेशन का। अभी तो आपको वो भर के जमा कराना है, जब आपकी गवर्नमेंट job लग जाएगी, जब आप फाइनली INTERVIEW के बाद क्वालिफाई हो जाएँगे, उस समय आपका अटेस्टेशन होगा, पुलिस वेरिफिकेशन होगा, एक छोटी सी प्रोसेस होगी, तो वो भी आपको इसी के साथ मिलेगा। तो detailed form बेसिकली क्या है आपको समझ में आया? एक ऐसा फॉर्म जिसमें आपकी डिटेल्स पूछी जाएगी, वो detailed form होता है। चलिए अब इस detailed form को कैसे लेना है मैं आपको बता देता हूं। इसका सीधा लिंक तो मेरे इसके वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है, फिर भी मैं आपको समझा देता हूं कि rpsc की वेबसाइट से आपको कैसे लेना है। गूगल पे जाइए, rpsc टाइप करिए और rpsc के होम में चले जाइए, या नीचे लिखा है इंपॉर्टेंट डाउनलोड्स, दूसरे नंबर पे ये इंपॉर्टेंट डाउनलोड्स, यहां भी जा सकते हैं या आप होम पे जा सकते हैं। होम पे जाएँगे तो ये इंटरफेस खुलेगा, इसको बंद कर दीजिए। आपको साइड में ऊपर लिखेगा कैंडिडेट इंफॉर्मेशन, और इसके अंदर देखिए आप तीन नंबर पे है इंपॉर्टेंट डाउनलोड्स। आप यहां क्लिक करिए या सीधा वहाँ भी करते तो आप यहीं पहुँच जाते। देन उसके बाद में जो फर्स्ट है जनरल इंफॉर्मेशन, इसके अंदर आपको दूसरे नंबर पे जो लिखा है instruction for applicants, online application, rules, online objection, detailed form etcetera, आप इसे डाउनलोड कर लीजिए।
जैसे ही ये फॉर्म आपका डाउनलोड होगा, ये बहुत बड़ा सा एक डिटेल्ड पेजेस का कुछ है फॉर्मेट, पर आपको इसमें से क्या लेना है मैं आपको बता देता हूं। ये इस तरीके से खुलेगा। अब आप इसे यहां पर समझने की कोशिश करिए। इसमें बहुत सारी चीजें लिखी हुई हैं। आपको बेसिकली पेज नंबर 43 पे पहुंच जाना है। सीधा आप पेज नंबर 43 के ऊपर आ जाइए। पेज नंबर 43 पर कुछ इंस्ट्रक्शंस लिखे हैं, जिनमें से जो काम के इंस्ट्रक्शंस हैं मैं आपको वो बता देता हूं। ये है विस्तृत आवेदन पत्र के लिए सारे इंस्ट्रक्शंस। लिखा है आवेदन पत्र शुल्क। इस आवेदन पत्र के साथ आपको पचास रुपए का शुल्क जमा कराना है, जो ऑनलाइन भी होता है, पर आपको पोस्टल ऑर्डर देना है पचास रुपए का। पोस्टल ऑर्डर क्या होता है, आप अपनी पोस्ट ऑफिस में जाइए और वहां जाकर के बोल दीजिए पचास रुपए का पोस्टल ऑर्डर दे दीजिए। वो rpsc के नाम लिखना है आपको और वो rpsc को देना है। अगर आपको आपके यहाँ पे जाने का टाइम नहीं है या नहीं जा पाते तो आप rpsc के अंदर जाइए मेन कैंपस में, वहां rpsc का पोस्ट डिपार्टमेंट है, एक पोस्ट ऑफिस छोटा सा, आप वहां से भी वो detailed form प्राप्त कर सकते हैं, वो सॉरी पोस्टल ऑर्डर प्राप्त कर सकते हैं। अब इस इंस्ट्रक्शन वाले पेज पर जो सबसे जरूरी बातों पर ध्यान देना है मैं आपको वो बता देता हूं, बाकी आपको ज्यादा गौर नहीं करना। सबसे पहली बात यह है, दूसरे लाइन में लिखा है अभ्यर्थी विस्तृत आवेदन पत्र दो प्रतियों में भरें। आपको दो कॉपी भरनी है इसकी, और जितने भी दस्तावेज हैं उन सभी को स्वयं प्रमाणित सेल्फ अटेस्टेड करना है और उसकी केवल एक प्रति संलग्न करनी है। यानी आपकी दसवीं की मार्कशीट, बारहवीं की मार्कशीट, बारहवीं का सर्टिफिकेट, दसवीं का सर्टिफिकेट, सारी चीजें देनी है। मैं बता दूंगा आपको डिटेल में भी, और उनकी एक एक कॉपी देनी है, सेल्फ अटेस्टेड करनी है और फॉर्म की दो कॉपी भरनी है। फिर उसके बाद में एक और चीज देखिए कि आवेदक आवेदन पत्र स्वयं के हस्तलेख में भरें। आपको ऐसा नहीं करना है कि आपने कंप्यूटर से भर दिया या आपने एक फॉर्म भरा और उसकी जीरोक्स करा के दो फॉर्म बना लिए। आपको दोनों फॉर्म हाथ से भरने हैं। आपको एक और छोटी सी चीज बता देता हूं आपके लिए। कभी-कभी क्या होता है कि rpsc के अंदर एक आधा पेपर कुछ मिसप्लेस हो जाता है। जैसे मान लीजिए कि ये जो फॉर्म होगा ये दस पंद्रह पेजेस का तो फॉर्म है, उसके बाद में दस पंद्रह सर्टिफिकेट लगेंगे, ये दो फॉर्म भरने पड़ेंगे आपको। मतलब आप यूं लगा लीजिए तीस चालीस पेज का तो ये फॉर्म हो जाएंगे, तीस एक के आसपास, पंद्रह एक आपके वो दस्तावेज हो जाएंगे, कुल मिलाकर चालीस पैंतालीस पेपर होंगे। आप उसको जब बांध करके rpsc में देके आओगे तो हो सकता है एक आधा पेज ऊपर या नीचे वाला मिसप्लेस हो जाए।
तो मेरी आपको ये एडवाइस है कि आप तीन कॉपी इस फॉर्म की भरें, एक कॉपी अपने पास रखें और दो कॉपी आपको जमा करानी है, वो जमा कराएं। और जो आपके सारे सर्टिफिकेट्स हैं उनके भी आप दो सेट बना लीजिए, एक सेट आपको rpsc में देना है, एक सेट आप अपने पास रखिए। अब आपको ये दो बातों का यहां ध्यान रखना है और कुछ भी नहीं है ज्यादा खास, बाकी आपके सारे सर्टिफिकेट्स होने चाहिए। आपको क्या-क्या कैसे भरना है मैं आपको इन शॉर्ट बता देता हूं। यहां पे नीचे आएंगे आप तो पेज नंबर 47 से ये फॉर्म चालू होगा। ये है आपको detailed form, ये आपके सामने जो है। अब इस detailed form में आपको क्या-क्या करना है वो देखिए। सबसे ऊपर लिखा है कार्यालय प्रविष्टि, यानी ये आपको बिल्कुल नहीं भरनी है, ये दो चीजें आप छोड़ दीजिए, इसको नहीं भरना है। इधर लिखा है विस्तृत आवेदन पत्र के साथ ऑनलाइन जमा कराई पचास रुपए की प्राप्ति रसीद संलग्न करें। ये पचास रुपए का आपको यहां पर क्या डालना है, पोस्टल ऑर्डर डालना है। पोस्टल ऑर्डर क्या होता है मैं आपको यहां दिखा देता हूं। देखिए पोस्टल ऑर्डर इस तरीके का कुछ एक ये ऐसा सा कागज होता है, इसके साइड में यहां पर पचास रुपए का लिखा हुआ है। ये तो फाड़ के आपको दे देंगे वो, और इतना वाला जो पार्ट है ये आगे वाला वो आपका रख लेंगे। इस पोस्टल ऑर्डर के ऊपर इसका नंबर लिखा है, वो आपको फॉर्म में भरना है। और यहां पर टू पे, यहां पर rpsc ये आ जाएगा, rpsc अजमेर, बस ये इतना सा भरना है। बाकी यहां पर स्टाम्प लगेगा, वो सब लगा लगू के दे देंगे, आपको कुछ नहीं करना। ये पोस्टल ऑर्डर भरना है पचास रुपए का। इधर लिखा है आवेदक का हस्ताक्षर युक्त नवीनतम फोटो, ये तो आप कर ही लेंगे। आगे बढ़ते हैं इसके अंदर। आगे चलने पर यहां लिखा है रोल नंबर। आपके पास एडमिट कार्ड है, उस एडमिट कार्ड की कॉपी भी जमा करानी है। एडमिट कार्ड से रोल नंबर ले लीजिए अपने। आवेदन पत्र क्रमांक, आपने जब ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म भरा था, सबसे पहले वैकेंसी आई थी तब, उसके ऊपर आपको ऑनलाइन आपके नंबर मिलेंगे, एप्लीकेशन फॉर्म नंबर वो भरने हैं। मेरिट क्रमांक छोड़ दीजिए, ये कार्यालय उपयोग के लिए है। और ऑनलाइन जमा प्राप्त क्रमांक मय शुल्क, यानी जो मैंने आपको बोला था ना, ये वाला नंबर आपको यहां पे भरना है, ये number thirty G two nine nine four five five, ये हर एक के लिए अलग-अलग होता है, वो आप यहां भर देंगे ऑनलाइन जमा वाले में। ये ऑनलाइन तो नहीं है पर ये चल जाता है। उसके बाद में आपको भरना है विज्ञापन शुद्धि पत्र संख्या। विज्ञापन संख्या यानी एडवर्टाइजमेंट नंबर। अब एडवर्टाइजमेंट नंबर आपको कहां मिलेगा? एडवर्टाइजमेंट नंबर आपको एग्जाम डैशबोर्ड में जब जाओगे ना वहां पर मिलेगा, या मैं आपको सीधा एक लिंक दे रहा हूं डिस्क्रिप्शन में, वहां से डाउनलोड कर लो। लिंक के अंदर आपको इस वैकेंसी का एडवर्टाइजमेंट मिलेगा जो मैंने डाउनलोड कर रखा ऑलरेडी। देखो ये वाला, इसमें से आपको क्या-क्या काम की चीजें मिलने वाली है वो मैं बता देता हूं। सबसे पहले आपसे पूछा गया विज्ञापन शुद्धि पत्र संख्या, इस कॉलम में आपको यह भरना है जीरो वन परीक्षा सहायक आचार्य कॉलेज शिक्षा ईपी वन दो हजार तेईस चौबीस, ये पूरा का पूरा उसमें भरना है। भर दोगे? आगे देखो क्या लिखा है, पद कोड क्रम संख्या यानी पोस्ट का सीरियल नंबर। ये सीरियल नंबर यहां दे रखा है, जैसे बॉटनी का सीरियल नंबर एक है, केमिस्ट्री का सीरियल नंबर दो है, मैथ का तीन है, फिजिक्स का चार है। ये देखिए यहां पे लिखा हुआ, इसमें आपको सारे सब्जेक्ट के सीरियल नंबर मिल जाएंगे। आप जिस भी सब्जेक्ट के हैं आप सीरियल नंबर इसमें से ले लीजिएगा अपना। आगे देखिए आगे क्या है, पद का नाम। पद के नाम में आपको भरना है सहायक आचार्य। पद का नाम क्या है, ये रहा सहायक आचार्य, ये वाला नाम आपको भरना है सहायक आचार्य। फिर उसके बाद में आगे लिखा है विभाग का नाम, इसमें आपको भरना है कॉलेज शिक्षा विभाग। ये आगे लिखा ना, इतना सा भर दीजिए आप तो कॉलेज शिक्षा, तो ये कॉलेज शिक्षा वाला ये आ जाएगा विभाग का नाम। इतना भर दिया आपने। अब उसके बाद आगे बढ़े, आप कौन से कैटेगरी से बिलोंग करते हैं उसके अनुसार आप इसके अंदर टिक लगा दीजिएगा, जिस भी कैटेगरी से आप बिलोंग करते हैं। फिर उसके बाद में आपकी जनरल डिटेल्स है, जन्म स्थान आपका कहाँ है, राज्य, जिला, तहसील, अन्य टिप्पणी, ये सब आप कर लेंगे अच्छे से। देन उसके बाद में अतिरिक्त विशेष श्रेणी, ये महिलाओं के लिए है। महिलाएं यदि विवाहित हैं, अविवाहित हैं, इस तरीके का कुछ डिटेल आपसे पूछी जाएगी। इसके बाद में आवेदक का पूरा नाम, यहां आ जाइए, आवेदक का पूरा नाम हिंदी और अंग्रेजी में अच्छे से वही भरना है जो आप यूज करते हैं। माता का नाम और पिता का नाम भी हिंदी और अंग्रेजी में वही लिखना है जो आपके सर्टिफिकेट्स में चल रहा है। आपकी जन्मतिथि लिखनी है और विज्ञप्ति में निर्धारित आयु को तिथि, ये विज्ञप्ति आई आपकी इस तारीख को बाईस छह दो हजार तेईस, तो बाईस छह दो हजार तेईस को आप कितने साल, कितने महीने, कितने दिन के थे वो आपको यहां भरना है। इसके लिए आपको एक गूगल के ऊपर एज कैलकुलेटर नाम से एक कैलकुलेटर टाइप का सा खुलेगा, उसमें आप अपनी बर्थ डेट और जिस डेट पर आप कैलकुलेट करना चाहते हैं वो भर दीजिए, आपको मिल जाएगा। तो ये वहां भर दीजिएगा। नागरिकता आप भारतीय हैं ही। अब जो लोग मैरिड हैं उनके लिए विशेष तौर पे ये मैरिज सर्टिफिकेट चाहिए ही चाहिए। मैरिज सर्टिफिकेट के अंदर आपको विवाहित होने की स्थिति में टिक लगाना है और उसके बाद में विवाह का विवरण देना है। अगर आप अनमैरिड हैं तो बहुत सही है, कुछ भी नहीं करना आपको यहाँ पे, और लेकिन अगर आप मैरिड हैं तो आपको नीचे आ जाइए, पति या पत्नी का नाम भरेंगे, विवाह की तिथि, विवाह का स्थान जहां पर फेरे हुए हैं वहां का स्थान आएगा, पंजीयन संख्या, मैरिज सर्टिफिकेट पे जाना, वहां पंजीयन संख्या मिलेगी। पंजीयन स्थान कहां से बनवाया है, मैरिज सर्टिफिकेट मोस्टली या तो जो लड़के वाला शहर होता है वहां पे बनता है या लड़की वाला शहर होता है वहां पे बनता है। पंजीयन अधिकारी, आप उस अपने सर्टिफिकेट के पीछे देखना, आपको एक ऑफिसर के सिग्नेचर मिलेंगे, उसका नाम मिलेगा, वो नाम भर दीजिए यहाँ पे। अब अगर आपके बच्चे हैं तो बच्चों का विवरण देना पड़ेगा यहाँ पर। देन उसके बाद में पत्र व्यवहार का पता, आप अपना सही एड्रेस और वो एड्रेस भरें जिसके ऊपर हर समय कोई ना कोई उपलब्ध मिलेगा, क्योंकि rpsc से कोई भी डाक आ सकती है, मिसप्लेस नहीं होनी चाहिए। जैसे आप किसी दूसरे शहर में रहते हैं और आपने अपने ऐसे शहर का एड्रेस भर दिया जहां कोई रहता नहीं है, तो ऐसा ना करें, आप वहीं का भरें जहां आपको डाक मंगवानी है। देन स्थायी निवास वगैरह हो जाएगा। अब आइए शैक्षणिक योग्यता के ऊपर, कुछ नहीं है, दसवीं से लेके बाकी की डिटेल्स हैं। आपको tenth, twelfth, BSc, BCom, MSc, graduation और पोस्ट ग्रेजुएशन, बीएड है तो उसकी डिटेल, नेट SET है तो उसकी, और अन्य कोई डिप्लोमा। जैसे मान लीजिए आपने राजस्थान SET भी क्लियर कर रखा है, नेट भी क्लियर कर रखा है, तो आप यहां पर एक टिक लगा दीजिए, या तो नेट पे या SET पे, और अन्य के अंदर आप दूसरा वाला भर दीजिए। इसमें आपको आपकी सर्टिफिकेट के ऊपर दसवीं बारहवीं के जो भी हैं सब मिल जाएगा। प्रयासों की संख्या में आपको क्या करना है, देखिए प्रयासों की संख्या में आपको कितने प्रयास लगे, टेंथ पास करने में एक साल लगा, एक भर दीजिए, ट्वेल्थ में एक साल लगा, एक भर दीजिए, बीएससी में तीन साल लगे तो तीन भर दीजिए, एमएससी में दो साल लगे तो दो भर दीजिए। तो ऐसे करके आपको ये भरना है। अब नेट SET के अंदर तो ऐसा कुछ होता नहीं है भाई, किसी का एक बार में निकल जाता है, किसी का पांच बार में नहीं निकलता। SET का तो कोई भरोसा भी नहीं है कब आता है कब नहीं आता है, इसको आप छोड़ सकते हैं। ये आपने भरने के बाद इंटर्नशिप, यदि आपने कहीं इंटर्नशिप करी है तो। अब मैं आपको यहां पर एक छोटी सी चीज बताता हूं। देखिए, यदि आपने किसी गवर्नमेंट संस्थान से इंटर्नशिप करी है या आपने कहीं गवर्नमेंट जॉब करी हुई है, तब तो आप ये डिटेल्स भरें। जो लोग गवर्नमेंट जॉब में हैं और जो लोग गवर्नमेंट इंटर्नशिप वगैरह कुछ कर सकते हैं, वो अपनी एक भी डिटेल ना छिपाएं। अगर किसी भी तरीके का फॉल्ट मिलता है तो आपकी नौकरी जा सकती है। जो लोग प्राइवेट जॉब कर रहे हैं, प्राइवेट स्कूल में, प्राइवेट कोचिंग में, प्राइवेट कॉलेज में पढ़ा रहे हैं, उनकी ये डिटेल्स मायने नहीं रखती हैं क्योंकि इनको रिकॉग्नाइज नहीं किया जाएगा। तो आपका मन है तो आप भरें, वरना भरने की कोई आवश्यकता नहीं है। अगर आप भरेंगे तो आपके दो एक्स्ट्रा कुछ ना कुछ कागज बढ़ जाएंगे। आपको अपना एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट लाना पड़ सकता है, आपको कौन से तारीख से कौन से तारीख तक किया वो सर्टिफिकेट लगाना पड़ सकता है। ऐसे में मेरी यही एडवाइस रहेगी कि अगर यदि आप प्राइवेट स्कूल कोचिंग में पढ़ा रहे हैं तो आप इसे ना भरें। आगे चलें, ये पदनाम वगैरह वही है, अगर आप गवर्नमेंट एम्प्लॉय है तो जरूर भरें, वरना आप रहने दीजिए, मेरी यही एडवाइस रहेगी। फिर उसके बाद में आप यदि आयु सीमा में छूट चाहते हैं तो करें, वरना छोड़ दीजिए इसको। इन सब के अंदर क्रॉस लगा दीजिएगा सेफ साइड रहने के लिए, ताकि कोई और ना भर सके। वैसे तो ऐसी हरकत कोई नहीं करेगा, लेकिन फिर भी सेफ साइड रहने के लिए क्रॉस लगा दीजिएगा। अन्य कोई पुरस्कार यदि आपको मिला है कोई नेशनल लेवल का तो आप जरूर भरें, इससे आपका इंप्रेशन अच्छा पड़ेगा INTERVIEW के टाइम पर। आप ये करें। आपने यदि कोई अच्छा शोध कर रखा है पीएचडी वगैरह, तो आप उसकी डिटेल भरें, आपको फायदा मिलेगा। उसके बाद में यदि आप आयोग द्वारा दंडित हैं तो होपफुली कोई नहीं है ऐसा, तो इसको आप छोड़ सकते हैं। अब उसके बाद आवेदक द्वारा शपथ, अपने पूरे सही सिग्नेचर करने हैं जो आप यूजुअली करते हैं। कौन सा स्थान पे आपने फॉर्म भरा, लेट सपोज आपने जयपुर में फॉर्म भरा, जयपुर डाल दीजिए। दिनांक वही डाल दीजिए जो आप भर रहे हैं, उससे कोई खास फर्क नहीं पड़ता है। पर आप हाँ बहुत पुरानी डेट भी ना डालें और फ्यूचर डेट भी ना डालें। जैसे आज भर रहे हैं तो आज की डाल दीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। मैं तो यही कहूंगा INTERVIEW कॉल होने के बाद वाली जो डेट है वही डालें आप, ज्यादा सही रहेगा। देन आगे आइए, यहां आपको क्या करना है, जितने भी डॉक्यूमेंट्स आपको लगाने हैं उन डॉक्यूमेंट्स के बारे में भरना है खाली। जैसे देखो, अंक पत्र यानी मार्कशीट, मैट्रिक की लगाई आपने, हाई स्कूल की, सेकेंडरी की, ये सब एक ही नाम है। यहां पर जारी क्रमांक व दिनांक, आप अपनी टेंथ की मार्कशीट में देखना, जारी क्रमांक और दिनांक मिलेगा वो भर देना, और इस यहां लिख देना वन। यहां आपको सीरियल नंबर लिखने हैं। जैसे आपके पास मान लो पंद्रह सर्टिफिकेट है, तो पंद्रह सर्टिफिकेट में पहला कौन सा है, टेंथ की मार्कशीट, तो यहां टेंथ की मार्कशीट के सामने वन लिख देना। दूसरा कौन सा है, टेंथ का सर्टिफिकेट, तो टेंथ के सर्टिफिकेट के सामने टू लिख देना। ये देखो प्रमाण पत्र सर्टिफिकेट है ये, इसके सामने टू लिख देना। मतलब one two three four five six seven eight जो सीरियल नंबर में आपने अरेंज किए ना, वही सीरियल नंबर आप यहां लिख देना।
उसके बाद में बारहवीं का मार्कशीट, बारहवीं का सर्टिफिकेट, बीएससी का मार्कशीट, बीएससी का सर्टिफिकेट, और उसके बाद में अपनी पोस्ट ग्रेजुएट की मार्कशीट, पोस्ट ग्रेजुएट का सर्टिफिकेट, अनुभव प्रमाण पत्र। यदि आपके पास में गवर्नमेंट जॉब का अनुभव है तो ही भरे, और यदि आप प्राइवेट कॉलेज या प्राइवेट स्कूल कोचिंग में हैं और आपके पास अनुभव भी है, वो देखो गिना नहीं जाएगा, इसको आप रहने दीजिए, कोई मतलब नहीं है, वो नहीं गिना जाएगा। पहले के टाइम पर क्या होता था <coughs> कि एडेड कॉलेजेस और एडेड स्कूल्स होती थी। एडेड कॉलेजेस और एडेड स्कूल्स क्या है, ऐसे समझिए वो आधी प्राइवेट होती थी, आधी गवर्नमेंट होती थी। तो इसमें कुछ एम्प्लॉइज प्राइवेट होते थे लेकिन कुछ एम्प्लॉइज परमानेंट होते थे जिनको गवर्नमेंट के अकॉर्डिंग सैलरी मिलती थी। तो वहां पर उस समय तो आपका एक्सपीरियंस मैटर करता था कि आपने ऐसी कॉलेज स्कूल में पढ़ाया है। आज की डेट में या तो कॉलेजेस प्योरली गवर्नमेंट है या प्योरली प्राइवेट है, तो ये सब आप रहने दीजिए अगर आप प्राइवेट में है तो। अन्य प्रमाण पत्र, ये आपके लिए एक बहुत अच्छा कॉलम है। आपके जितने भी सर्टिफिकेट्स हैं अच्छे वाले, जैसे SET हो गया, नेट हो गया, GATE हो गया, या कोई आपने गेम्स में अच्छा अचीव कर रखा है स्टेट लेवल या नेशनल लेवल पे, एसएच नहीं कुछ भी, डिबेट विबेट वगैरह का कुछ नहीं भरना, ऐसे सर्टिफिकेट्स यहाँ पे लिखें। उसके साथ साथ आपको यहां पर क्या लिखना है, उसके साथ आपको यहां पर जैसे मान लीजिए आधार कार्ड है, तो आप अपना आधार कार्ड, और ये कितने नंबर पे आ गया आधार कार्ड, जैसे मान लीजिए ये फोर्टीन नंबर का डॉक्यूमेंट है तो ये फोर्टीन नंबर आ गया। आधार कार्ड के अलावा यदि आप कोई और डिटेल देना चाहते हैं, कोई पैन कार्ड वगैरह या फिर कुछ और, तो वो नहीं तो कोई खास जरूरत है नहीं। आप मैरिज सर्टिफिकेट लगाएंगे, मैरिज सर्टिफिकेट तो वो लगा दीजिए इसमें पंद्रह नंबर पे मैरिज सर्टिफिकेट जैसे हो गया। फिर उसके बाद में मान लीजिए नेट का आपने लगाना है, CSIR NET का लगा दीजिए, GATE का लगा दीजिए, वो सारे के सारे आप यहाँ पे भर सकते हैं। फिर इसके बाद में आता है आपका कार्यालय टिप्पणी। आपको कुछ नहीं करना है, जिस दिन आप INTERVIEW देने जाओगे उस दिन आपके सारे जो फॉर्म वो सर्टिफिकेट्स है यही इसी के साथ चेक किए जाएंगे, क्रॉस चेक किए जाएंगे। ओरिजिनल लेके जाने आपको INTERVIEW के टाइम पे। मैं INTERVIEW के लिए एक अलग से डिटेल्ड वीडियो बनाऊंगा, उसमें आपको क्या करना है सारा बता दूंगा। फिर उसके बाद में ये प्रमाणित किया जाता है, ये आपको एक गैजेटेड ऑफिसर के साइन करवाने हैं। यदि आपका कोई फ्रेंड है, फर्स्ट ग्रेड टीचर लगा हुआ है, या फिर मान लीजिए college lecturer है, कोई भी नोन है, आपको पता होगा, अटेस्टेड कराना है, इधर आप अपना साइन करेंगे, उधर अटेस्टेड हो जाएगा।
देन उसके बाद में ये पूरा का पूरा कार्यालय हेतु है, आपको इसमें कुछ नहीं भरना है। वो लोग चेक करेंगे कि आपने जो डिटेल्स लगाई है वो सही है कि नहीं है, आपके ऊपर कोई पुलिस केस तो नहीं चल रहा, आप कोई अपराधी तो नहीं है, ऐसा करके वो करेंगे। आप इसे पूरा छोड़ दीजिए, ये पूरा पेज ऐसा कैसा छोड़ना है। फिर उसके बाद में अभ्यर्थी की विज्ञप्ति के समय निर्धारित आयु, तो ये आप चाहो तो भर दो, चाहो तो छोड़ दो, वो भर देंगे, नहीं तो आप भर दो। जो ऊपर भरा था ना सेम टू सेम वही आएगा। अपने सिग्नेचर करना ना भूले यहाँ पे आप। देन कार्यालय उपयोग के लिए है, फिर आपसे कुछ भी नहीं करना है। यहाँ पे वो अपना हाँ ना हाँ ना जो भी है आपका डिटेल उसके अकॉर्डिंग वो खुद करेंगे, आपको टेंशन नहीं लेनी है। फिर उसके बाद में आवेदक को स्पष्ट पात्र माना जावे, वे ये चीज उनके लिए है, आपके लिए नहीं है। जांचकर्ता का नाम वगैरह आएगा, आपको कोई कर, कुछ नहीं करना है। इतना तो हो गया detailed form. अब एक ये है पुलिस वेरिफिकेशन का अटेस्टेशन फॉर्म। यहां आपकी फोटो लगेगी सिग्नेचर के साथ में, और ये वार्निंग जरूर पढ़ लीजिएगा, आपको एक भी गलत डिटेल नहीं देनी है अपने बारे में। अगर आपने गलत डिटेल दी और यदि आप पता चल जाता है कि आपने डिटेल्स गलत भरी हैं तो आपकी नौकरी जा सकती है, तो आप गलत डिटेल बिल्कुल भी ना भरे, यही लिखा है यहाँ पे और कुछ नहीं है। आगे आ जाइए, आप फुल नेम भर दीजिए, अपने रोल नंबर, मेरिट नंबर वो भर लेंगे जब आएगा तब। जैसे मान लीजिए आपकी फर्स्ट रैंक आ गई ओवरऑल बाद में सबसे फाइनल, तो वो भर देंगे। मोबाइल नंबर आप भर देना। उसके बाद में present address in full, present address ही भरना है। अगर आप दूसरी सिटी में भी रहते हैं तो प्रेजेंट भरना है। Permanent address just in case मान लीजिए आप जिस सिटी में है उसी का परमानेंट मान मतलब करना चाहते हैं तो आप वहीं भर दीजिए, वरना अपना घर का जो एड्रेस है वो भरना है यहाँ पे। देन उसके बाद में आपको यहाँ पर पर्टिकुलर्स इन प्लेस, ये चौथा एक इंपॉर्टेंट है। आप कहां कहां पर इंडिया में रहे हुए हैं वहां के बारे में आपको लिखना है, वहां के एड्रेस। पुलिस वेरिफिकेशन में हालांकि ये बहुत ज्यादा सीरियस तो नहीं है, पर आपको करना पड़ेगा। जस्ट सपोज कि जैसे मैं हैदराबाद रहा हुआ हूं, लेकिन हैदराबाद में मैंने कुछ ही महीने रहा हूं, तो वो वाला भरने की जरूरत नहीं है क्योंकि वहां पुलिस वेरिफिकेशन मेरा कुछ नहीं होगा। पर हां, जहां मैं बहुत लंबे समय तक रहा हूं वहां के लिए भरना जरूरी है। तो आप एक दो दूसरे जगह अगर रहे हैं तो, वरना कोई जरूरत नहीं है, वो आपको भरना होगा यहाँ पे। अब आपको फुल फैमिली डिटेल्स देनी है अच्छे से, सभी के नाम, सभी के अगर कोई मोबाइल नंबर वगैरह है तो जो जो मांगा है वो सारा का सारा देना है। देन उसके बाद में यदि आपके बच्चे हैं तो उनके बारे में डिटेल, और देन फाइनली खुद की डिटेल, आधार कार्ड के लास्ट के चार digit, nationality, date of birth वगैरह वगैरह, ये सारी की सारी चीजें हैं। देन एजुकेशनल क्वालिफिकेशन वापस से भरनी है आपको, वही टेंथ ट्वेल्थ वाली जो ऊपर भरी है उसी में से देख के वापस भर देना।
उसके बाद में आर you holding और have any time held an appointment under the central government, यदि आपने कभी सेंट्रल गवर्नमेंट के अंडर कुछ काम किया हो तो उसका है ये डिटेल। अगर आप पहले कोई एम्प्लॉय रह चुके हो गवर्नमेंट के, स्टेट गवर्नमेंट के, तो उसका डिटेल है, ये आपके लिए नहीं है। देन उसके बाद में वापस से वही बात कि आप यदि अरेस्ट हुए हैं, कभी जेल हुए हैं, आपको कोई केस चला है उसके बारे में है, होपफुली आपको ऐसा कुछ भरने की आवश्यकता नहीं होगी, इसको आप छोड़ दीजिए। और यदि आपका आंसर ऊपर वाले में किसी में यस है तब आपको ये नीचे वाला भरना है, वरना इसको भी छोड़ दीजिए क्रॉस लगा करके। फाइनली आपको किसी दो रेस्पॉन्सिबल पर्सन के नाम देने हैं आपको। आप अपनी फैमिली मेंबर्स के नाम ना दें, <coughs> आप अपने अंकल के नाम दे सकते हैं, कजिन के नाम दे सकते हैं, कोई क्लोज फ्रेंड है उसके नाम दे सकते हैं, कोई टीचर है उसका नाम दे सकते हैं। पर एक बात जरूर ध्यान रखें, जिसका भी आप नाम दे रहे हैं उसको जरूर बताएँ कि आपने उसका नाम दिया है। लेट सपोज कि आपने अपने कजन ब्रदर का नाम दिया है, तो आप अपने कजन ब्रदर को जरूर बता दीजिए कि आपने उनका नाम और मोबाइल नंबर दिया है। इनकेस यदि उनके पास में कॉल आता है तो वो आपका वेरिफिकेशन करवा सके। उनसे छोटे-मोटे सवाल पूछे जाएँगे, बहुत ज़्यादा ज़रूरत नहीं पड़ेगी इस चीज़ की, पर ये भर के रखिए, ये आपको वहीं देना है rpsc के अंदर detailed form के साथ में। इसकी भी दो कॉपी होगी। अपने सिग्नेचर करने हैं, डेट प्लेस वही डालनी है जो आप जिस दिन भर रहे हैं, ये interview के बाद की डालें, ज़्यादा सही रहेगा। देन उसके बाद में आइडेंटिटी सर्टिफिकेट, एक ऐसा इंसान जो आपको जानता हो कि जैसे आपके वार्ड पार्षद है या फिर शहर का कोई जाना माना आदमी है या कोई मान लीजिए गवर्नमेंट एम्प्लॉय है जो आपको जानता हो, उससे ये भरवा लीजिए, वो अपने सिग्नेचर वगैरह कर देंगे और डेट प्लेस डाल देंगे और ये आपका to be filled by office. तो ये आपका हो गया detailed form. Page number 47 से लेके 56 तक के जो पेजेज हैं उन्हीं में आपको ये सारा का सारा भरना है। तो भैया ये है अपने पास में detailed form. अब आपको मैं डिस्क्रिप्शन लिंक के अंदर डिस्क्रिप्शन में एक तो detailed form का लिंक दे दूँगा, एडवर्टाइजमेंट का लिंक दे दूँगा, आप तब वहाँ से डाउनलोड कर लीजिएगा और ये अच्छे से साफ सुथरे अक्षरों में भर के और जमा करा दीजिएगा। तो चलिए मेरी तरफ से आपको ऑल द वेरी बेस्ट, और मैं बहुत जल्दी एक अच्छा सा वीडियो बनाऊँगा interview को लेकर भी कि आपको interview में किन चीज़ों का ध्यान रखना है, क्या होता है, किस तरीके से आपको खुद को रिप्रेजेंट करना है, तो वो डिटेल में आपको बाद में बताऊँगा। Thank you so much. ये आप दूसरे लोगों के साथ भी प्लीज़ शेयर कर दीजिए जिनको ज़रूरत है, उनके भी काम आ जाएगा, आपके भी काम आएगा। चलिए मिलते हैं जल्दी।